Hello friends, welcome to our new video of Union Bank of India. तो फ्रेंड्स, जैसे कि हम सबको पता है कि पीएसयू बैंक जितने भी है वो बहुत ज़्यादा चर्चा का विषय बन चुके हैं फ़िलहाल मार्केट में और बहुत ही ज़्यादा बुलिश माना जा रहा है पीएसयू बैंक्स जितने भी है उनमें बहुत से बैंक्स आते हैं, उनमें से एक है Union Bank. मैंने बाकी बैंक्स के बारे में भी वीडियोस डाले हैं मेरे चैनल के थ्रू, आप वो वीडियोस देख सकते हो। तो आज के इस वीडियो में हम Union Bank के बारे में जानेंगे और क्या बड़ा अपडेट है जो मैं Union Bank के बारे में आप लोगों को बताना चाहूँगा, उसके बारे में डिस्कस करेंगे। तो फ्रेंड्स, उससे पहले मैं आप लोगों को रिक्वेस्ट करना चाहूँगा, सारे लेटेस्ट ट्रेंडिंग शेयर्स और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस और latest news के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आपको सिर्फ एक सेकंड लगता है फ्रेंड्स चैनल सब्सक्राइब करने के लिए, लेकिन आपको ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस मिलते रहते हैं मेरे चैनल के थ्रू और मुझे भी इससे मोटिवेशन मिलता है और मैं भी ऐसे वीडियोस कंटिन्यूसली बना के आप लोगों तक पहुंचाते रहता हूं। तो फ्रेंड्स, जल्दी से स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, अगर हम Union Bank की अगर बात करेंगे तो पिछले एक साल का चार्ट अगर उठा के देखेंगे तो कंटिन्यूसली अप एंड डाउन जा रहा है ये शेयर। कहीं पे बाइंग पोजीशन मिलती है, फिर हम जो है मार्केट में प्रॉफिट बुक देखते हैं, उसके बाद फिर से गिरावट, फिर से ऊपर जाता है, फिर से प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिलती है और ऐसा होते होते पूरा साल निकल गया। लेकिन अगस्त के बाद जो है हमें कंटिन्यूसली उछाल ही देखने को मिल रहा था इस शेयर में, जहाँ पे ये ऑलमोस्ट थर्टी थ्री रुपीज़ से लेके फिफ्टी फोर पॉइंट एटी का हाई बनाया था। लेकिन उसके बाद जो है रिसेंट मंथ और रिसेंट ट्रेडिंग डेज में फिफ्टी फोर पॉइंट एटी के बाद हमें उसमें गिरावट देखने को मिली और जो लो बनाया इसने रिसेंटली वो है फोर्टी सिक्स पॉइंट नाइन ज़ीरो। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे मैं एक ही चीज़ बताना चाहूँगा कि इसमें अभी जो है बाइंग पोजीशन का चांस बन रहा है और मार्केट में यहाँ पे आप देख सकते हो यहाँ से कंटिन्यूसली गिरावट देखने को मिलती है, तो यहाँ पे हमें बाइंग पोजीशन का चांस मिलेगा। एक अच्छी buying position close to thirty five to forty, forty one, forty के बीच में Union Bank के लिए रहेगी, जहाँ पे लॉन्ग टर्म के लिए जो है बहुत अच्छा इन्वेस्टमेंट ये रहेगा। क्योंकि अगर हम फाइव इयर्स की अगर बात करेंगे फ्रेंड्स तो टू हंड्रेड एंड फाइव जो है Union Bank का हाई था, उसके बाद ऑल टाइम हाई की बात करेंगे तो फोर हंड्रेड एंड ट्वेंटी सिक्स रुपीज़ इसका हाई था। तो फ्रेंड्स, Union Bank बहुत ही ज़्यादा रिकवरी दिखा रहा है उनके मार्केट के रिसेंट जो अपडेट्स है उनमें, और उन्हीं में से एक बड़ा अपडेट है जो मेरे सामने आ जाए, जो मैं आप लोगों को यहाँ पे बताना चाहूँगा। तो फ्रेंड्स, यहाँ पे आप देख सकते हो Union Bank of India to allot Basel three bonds of rupees two thousand crore next week. तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अपडेट है फ्रेंड्स। डेफिनेटली इसकी वजह से जो है डेफिनेटली Union Bank में जो है हमें तेज़ी देखने को मिल सकती है। अगर तेज़ी नहीं भी देखने को मिली तो एक अच्छा बाइंग पोजीशन हमें देखने को मिलेगा, आ, तो उस पोजीशन पे हम एंटर कर सकते हैं, क्योंकि इन पैसों का डेफिनेटली जो है बैंक अच्छा यूटिलाइजेशन करेगी। तो फ्रेंड्स, बेसिकली बेसल थ्री बॉन्ड्स क्या होता है, तो ये यहाँ पे हम न्यूज़ को पहले देखते हैं, फिर उसके बाद मैं आप लोगों को एक्सप्लेन करता हूँ। New Delhi Union Bank of India on Thursday said it will allot Basel three compliant bonds next week on a private placement basis for which it has accepted bid worth 2000 crore. The bank has considered the issuance of Basel III compliant debt instruments in nature of debenture of 500 rupees uh, rupees 500 crore with green shoe option up to rupees 1500 crore, maximum rupees 2000 crore on private placement basis. The bank said to regulatory finding. तो यहाँ पे क्या होता है फ्रेंड्स कि जो हर एक जो बॉन्ड रहेगा उसका फेस वैल्यू रहेगा वन करोड़ ईच और टू थाउज़ेंड करोड़ के आसपास जो है यहाँ पे बॉन्ड्स बेसल थ्री की बात की जा रही है। और जो नेचर ऑफ बियर कूपन्स रहेगा वो रहेगा eight point seventy percent per annum. तो एक्चुअली ये क्या है, perpetual bonds carry no maturity date, so they may be treated as equity not as a debt. तो यहाँ पे क्या बोला जा रहा है कि परपेचुअल बॉन्ड्स बोलते हैं इनको एक्चुअल में। और यहाँ पे जो है, यहाँ पे आप देख सकते हो कि the bonds with face value of one crore. तो सपोज मैं एग्जांपल देता हूँ आप लोगों को कि एक बैंक है, उनको 2000 करोड़ रुपए चाहिए और मेरे पास ऑलमोस्ट वन करोड़ रुपीस पड़े हुए हैं और मैं सोच रहा हूँ कि हाँ मैं उनके बॉन्ड खरीदना चाहता हूँ जो उन्होंने ऑफर करी करने चाहते हैं वो मार्केट में। तो सपोज़ मैंने अगर वन करोड़ इन्वेस्ट किया तो यहाँ पे एग्जांपल है eight point seven percent per annum जो है मुझे इसके ऊपर जो है मेरा जो इंटरेस्ट है वो मुझे मिलता रहेगा, जो कि अगर हम देखेंगे तो ऑलमोस्ट टेन ईयर्स में मेरा जितना भी पैसा इन्वेस्टेड है उतना सारा पैसा मुझे रिटर्न मिल जाएगा अगर इतना कैलकुलेशन हम कंसिडर करते हैं। तो जो एफ टीज़ वगैरह होती है फ्रेंड्स, फिक्स डिपॉजिट हम जिसको बोलते हैं, उनका भी अभी इंटरेस्ट रेट जो है six point forty five max to max है, तो उससे ये अच्छा रिटर्न देता है, इसलिए ये बॉन्ड्स बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होते हैं इन्वेस्टर्स के लिए भी, और जो कंपनी रहती है उनको भी बेनिफिट होता है इससे, क्योंकि इनका कोई लिमिट नहीं होता है और मतलब इनका कोई मैच्योरिटी पीरियड नहीं होता है। और रुपीज़ टू थाउजेंड करोड़ अगर Union Bank को मिलता है यहाँ से तो डेफिनेटली जो है बैंक इससे स्ट्रेंथन होगा और उनको डेफिनेटली इसमें जो है ये पैसा यूटिलाइज करने का चांस मिलेगा और उससे वो बिजनेस जनरेट करेंगे। तो यही अल्टीमेट गोल होता है फ्रेंड्स, क्योंकि फंड बैंक्स के पास रहना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है। और जनरली जो रहता है बेसल थ्री का जो अभी ये बॉन्ड्स है, तो इससे क्या होगा कि ऑलमोस्ट रूल्स है सेबी के, जैसे कि एट परसेंट तक कम से कम जो है किसी भी बैंक के पास इतना फंड होना चाहिए कि अगर बाय चांस कोई इशू होता है, कोई फ्रॉड होता है, तो वहाँ पे उनको रिकवरी का चांस मिल सके। तो वो सारी तैयारियाँ जो है हमें Union Bank के साइड से दिख रही है। तो डेफिनेटली जो है अभी इसके ऊपर लेटेस्ट अपडेट जो आएंगे वो मैं आप लोगों के पास पहुंचा दूंगा, जो भी अभी आने वाले कुछ वीक में, यानी इन्होंने तो नेक्स्ट वीक ही बोला है कि ये इशू करेंगे, लेकिन इसके ऊपर जो भी अपडेट आएगा वो मैं आप लोगों तक पहुंचा दूंगा। लेकिन इतना डेफिनेटली फ्रेंड्स कि अगर यहाँ पे हमें ये शेयर देखने देखने को मिल रहा है जहाँ पे इसका प्राइस ऑलमोस्ट 46 है, अगर इसमें और गिरावट आती है तो डेफिनेटली एक बाइंग पोजीशन बन सकता है। और जैसे कि हम सबको पता है कि पी एस यूज़ फ़िलहाल में जो है शेयर मार्केट में बहुत अच्छे ट्रेंडिंग न्यूज़ में चल रहा है, तो डेफिनेटली जितने भी पी एस यू बैंक्स है डेफिनेटली उनमें हमें एक अच्छा रैली एक्सपेक्टेड है, जिस तरीके के सेंटीमेंट्स मार्केट में बने हैं पी एस यूज़ को लेके। तो देखते हैं फ्रेंड्स क्या होता है आने वाले कुछ दिनों में। स्टे ट्यून और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ऑन टाइम सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। Thank you for watching this video.